CSAS portal में आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास, बहुत अच्छा सवाल है ये, ब्रदर्स गेमिंग का बहुत अच्छा सवाल है, sir can I change category in my CSAS portal? Yes you can do that. अगर आपने फॉर एग्जांपल जनरल कैटेगरी भरा था CUET के फॉर्म के अंदर, अब आप कहते हो नहीं सर अब तो मेरे पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट आ गया, अब तो मेरे पास ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट आ गया, क्या मैं अपनी कैटेगरी चेंज कर सकता हूं? उसका आंसर है यस, आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हो, गिवन कि आपका ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का बना हुआ है और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद बना हुआ है। एससी एसटी कैटेगरी का सर्टिफिकेट भी क्या थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का बना होना चाहिए? नहीं, ये जरूरी कंडीशन नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं सर पहले मैंने CUET के फॉर्म में अंडरटेकिंग भरी थी, अब मेरे पास ओरिजिनल आ गया तो मैं भर दूं नई कैटेगरी के साथ? यस, आप कैटेगरी चेंज कर सकते हो। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी पूछते हैं सर तो फिर CUET के पोर्टल से उठाता क्या है CSAS portal? CSAS portal के अंदर जब आप अपनी CUET एप्लीकेशन आईडी भरते हो तो पांच चीजें उठाता है वो। एक आपका नेम जो आप एडिट नहीं कर सकते, जो आपने CUET के अंदर भरा था वही रहेगा। आपकी ईमेल आईडी अब आप एडिट CSAS में भी नहीं कर सकते, जो आपने CUET के ऑफिशियल पोर्टल में भरी थी CUET 2023 भरते हुए वही उठाएगा। Phone Number आप अपना चेंज नहीं कर सकते क्योंकि जो CUET में भरा था एप्लीकेशन फॉर्म में वही उठा लिया CSAS portal ने। तीसरी और चौथी Passport Size Photo और Signature, ये आपको नए अपलोड नहीं करने, जो CUET के एप्लीकेशन आईडी है उसी से पिक कर लिया है CSAS portal ने। तो ये पांच चीजें आप चेंज नहीं कर सकते, कैटेगरी चेंज कर सकते हो, मम्मी पापा का नाम चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। I am sure आपको बात समझ आ गई है, ठीक है जी।